So what's up family welcome back to Autocar Garage so guys आज की वीडियो के अंदर हम रिव्यू करने वाले हैं all new Innova Hycross के बिल्कुल top of the line model का रिव्यू गाड़ी आई थी एक दिन के लिए गैलेक्सी टोयोटा मोती नगर के अंदर। एंड भाई हम भी टाइम से पहुँच गए थे गाड़ी का रिव्यू करने के लिए। एंड भाई स्टिल मेरे को कितनी भीड़ मिली आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं। सो गाइस जो गाड़ी के अपने प्राइसेस है ना, वो फाइनली अब रिवील हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी भाई चैनल पर पहली बार आए हो सो चैनल को अपने सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओवरऑल मैं अपना पर्सनल रिव्यू देने वाला हूँ आज गाड़ी से रिलेटेड एंड भाई सारे फीचर्स भी कवर करेंगे। सो भाई सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल की, एक्सटीरियर से सारे फीचर्स कवर कर लेते हैं, फिर चलते हैं इंटीरियर की तरफ। सो भाई अगर वीडियो के बीच में थोड़े लोग आ जाते हैं तो भाई थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर लेना, क्योंकि भाई इतनी भीड़ है गाड़ी की, इतनी ज़्यादा डिमांड है, इतना क्रेज है गाड़ी का। सो भाई सबसे पहले रियलिटी बताता हूँ गाड़ी की। रियलिटी में तो भाई एक एमपीवी है, बट भाई जो फ्रंट प्रोफाइल है ना इसकी, वो इतनी बढ़िया बना दिया टोयोटा ने कि भाई ये बिल्कुल एसयूवी वाली फील देती है आपको। फ्रंट में जो इसके बोनट पे जो लाइनें हैं, जो इसका डिजाइन है प्रॉपर, बहुत बढ़िया एक बिल्कुल एसयूवी वाला फील देता है आपको। बाकी भाई फ्रंट के अंदर काफी अच्छे एलईडी लैंप्स मिल जाते हैं आपको top of the line models में। नीचे जो आपको बम्पर मिलता है ना, ये बिल्कुल आपको लेजेंडर में देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको इंडिकेटर और डीआरएल बिल्कुल एक ही चीज में काम करते हैं दोनों चीजें। बाकी भाई ग्रिल भी बहुत मैसिव है, गन मेटल फिनिश के अंदर ग्रिल मिल जाती है क्रोम के इंसर्ट के साथ। बाकी भाई लाइटों को मैं एक बार पास से दिखा देता हूँ, कोई प्रोजेक्टर नहीं मिलता है इसके अंदर, बट ये भाई ट्रायो एलईडी बीम लैंप्स आते हैं जैसे आपको क्रेटा के अंदर देखने को मिल जाते हैं। नीचे भाई आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, 360 डिग्री कैमरा की प्लेसमेंट आपको लोगों के नीचे देखने को मिल जाती है। एंड भाई ग्रिल के अंदर भी क्रोम का अच्छा खासा यूज किया गया है, बहुत मैसिव इसका जो लोगो है टोयोटा का वो भी मिलता है। बाकी भाई ये है कुछ इंजन बे। एंड बाकी भाई ऊपर आपको बोनट पे भी कवरिंग पूरी मिल जाती है, जिससे भाई पेंट खराब नहीं होता। बाकी भाई हीट तो गाड़ी कम ही होगी क्योंकि हाइब्रिड गाड़ी है। सो भाई अब कवर करते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल। सबसे पहले मैं आपको टायर सेक्शन दिखा देता हूँ इसका। सो भाई इसका जो टायर साइज मिलता है वो आपको मिलता है two two five slash fifty R eighteen inches के इसके अलॉय व्हील्स मिलते हैं। अलॉय व्हील्स भाई मेरे को थोड़े बेसिक से ही लगे, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो सकती थी जिस हिसाब से गाड़ी का प्राइस आया है। बाकी उसके अलावा डायमेंशन वाइज तो भाई ये थोड़ा बहुत चेंज आपको देखने को मिलेगा गाड़ी के अंदर। बाकी आप कवर करते हैं गाड़ी की रियर प्रोफाइल। एंड भाई आप भीड़ भी देख सकते हैं कितने ज़्यादा लोग आए हुए हैं भाई, सुबह सुबह के टाइम में इतने ज़्यादा भीड़ है भाई गाड़ी को देखने के लिए। एंड भाई गाड़ी भी केवल एक ही दिन के लिए आई थी तो भाई भीड़ होगी भी। सो भाई सबसे पहले अब रियर प्रोफाइल के अंदर कवर करते हैं, आपको डिफॉगर मिल जाता है, वाइपर मिल जाता है, हाई स्टॉप माउंट लैंप भी आपको ऊपर मिल जाता है, shark fin antenna, panoramic sunroof. बाकी भाई कुछ ऐसा इसका टेल लाइट का डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको जेडेक्स की बैजिंग के साथ हाइब्रिड की भी बैजिंग मिल जाती है। नीचे चारों रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं आपको, कैमरा मिल जाता है। एंड भाई कुछ ऐसी गाड़ी की ओवरऑल लुक निकल के आती है रियर प्रोफाइल से। नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं। बाकी भाई उसके अलावा पीछे से तो गाड़ी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। मैंने जो पहले फोटोज़ में देखा था तो मुझे इतनी ज़्यादा खास नहीं लग रही थी, बट भाई रियल लाइफ के अंदर बहुत अच्छी लगती है गाड़ी रियर प्रोफाइल से। तो भाई इंटीरियर में बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। ये भाई फ्रंट पैसेंजर साइड आपको नीचे से थोड़ा सा एयर वेंटिलेशन का आपको देखने को मिलेगा। अब भाई ये क्यों है, क्योंकि भाई जो बैटरी है ना गाड़ी के अंदर, जैसे कि हाइब्रिड गाड़ी आपको पता है, तो जो इसकी बैटरी की प्लेसमेंट है ना वो भाई फ्रंट सीटों के अंदर करी गई है, उसके नीचे करी गई है। एंड भाई उसकी वेंटिलेशन के लिए साइड में आपको दोनों तरफ स्पेसिंग देखने को मिल जाती है। बाकी भाई अब कवर करते हैं इंटीरियर से गाड़ी को। 10.1 इंच की इसके अंदर आपको टच स्क्रीन मिल जाती है, वायरलेस एंड्रॉइड, एप्पल कार पे सब कुछ मिल जाता है आपको। बाकी भाई ऑटोमेटिक एसी, वेंटिलेटेड सीट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं आपको, डुअल क्लाइमेट कंट्रोल्स आपको एसी का मिल जाता है। गियर लीवर की प्लेसमेंट आपको थोड़ी सी ऊपर की तरफ मिलेगी, थोड़ा सा डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा। बाकी भाई आपको यहाँ पे क्रोम सराउंडिंग के साथ टू, टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं। एंड भाई जो इसका आर्मरेस्ट है ना वो भी काफी डिफरेंटली ओपन होता है, साइड में ओपन होता है। मोस्टली गाड़ियों में आपने देखा होगा ऊपर की तरफ जो इसका होता है आर्मरेस्ट वो ओपन होता है। बाकी भाई सीटें दिखाऊं तो भाई काफी चौड़ी चौड़ी सीटें हैं, काफी कंफर्टेबल है गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं है कंफर्ट के मामले में, तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं देने वाली है। ऊपर आपको सारी केबिन लाइट्स मिल जाती हैं। एंड भाई केबिन लाइट्स आपको पूरी गाड़ी के अंदर येलो देखने को मिलती हैं। भाई ये बहुत बेकार चीज लगी मेरे को, एटलीस्ट व्हाइट तो होनी ही चाहिए थी भाई, येलो लाइट ने थोड़ी प्रीमियमनेस नहीं देती। अब देखो भाई पैसेंजर साइड मैंने मिरर ओपन किया, लाइट तो जल गई, बट भाई ये येलो लाइट है। सो भाई मैंने तो ये सोच लिया अगर मैं गाड़ी लूंगा तो मैं सबसे पहले इन सारी लाइटों को चेंज करा दूंगा, व्हाइट तो करवाऊंगा ही मैं। उसके अलावा भाई बाकी भाई पैनारोमिक सनरूफ भी बहुत बढ़िया है, माइक देखने को मिल जाता है आपको, ड्राइवर साइड उसकी प्लेसमेंट आपको देखने को मिल जाती है। बाकी भाई आप यहाँ पे कुछ ऐसा कुछ आपको स्पेसिंग देखने को मिल जाती है। ग्लव बॉक्स के बारे में बात करें तो कूल ग्लव बॉक्स नहीं मिलता है, नॉर्मल ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है। बाकी भाई हैंडल एडजस्टमेंट के बारे में बात करें तो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक बहुत ही एडजस्ट होता है। लेफ्ट साइड आपको सारे वॉल्यूम कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ऑडियो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। राइट साइड आपको सारे एडास के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, टोयोटा सेंस के कंट्रोल। बाकी भाई आप इलेक्ट्रिकली बूट ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे नीचे आपको बटन देखने को मिल जाता है। उसके अलावा भाई जेबीएल के आपको सारे स्पीकर्स मिल जाते हैं, नाइन स्पीकर्स मिलते हैं आपको, केवल top of the line models के अंदर आपको मिलते हैं जेबीएल का setup Z X and Z X optional के अंदर। बाकी भाई इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक, उसके अलावा व्यू का बटन थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरे का, ये सब आपको सारे फीचर्स नीचे देखने को मिल जाते हैं। टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं। एंड बाकी भाई यूएसबी के पोर्ट के साथ साथ एक सी टाइप का भी केबल पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। सो भाई अब कवर करते हैं थर्ड रो की स्पेसिंग। सबसे पहले तो आपको भाई पावर सॉकेट आपको हर रो के अंदर देखने को मिल जाता है। फोन चार्ज की तो भाई आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है इस गाड़ी के अंदर। बाकी भाई पीछे से मैं आपको स्पेसिंग के बारे में बताऊं ना, बहुत अच्छी खासी स्पेसिंग मिल जाती है आपको थर्ड रो के अंदर भी। एंड भाई गाड़ी बहुत कंफर्टेबल है। एंड भाई गाड़ी का सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट मेरे को ये लगा ना, गाड़ी के ना बिल्कुल पीछे से पूरी फ्लैट है अंदर से गाड़ी, कहीं भी आपको कोई भी बम्प नहीं मिलता है किसी भी रो के अंदर, बिल्कुल फ्लैट एंड बहुत कंफर्टेबल है भाई गाड़ी। कैबिन लाइट्स मिल जाती है आपको पीछे, सीट बेल्ट मिल जाती है आपको ऊपर की तरफ। एंड भाई जो ये एसी वेंट्स है ना, ये भाई इनोवा जब से आई है ना बिल्कुल सेम है, इसके अंदर थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट हो सकती थी। उसके अलावा भाई ये लीवर मिल जाता है आपको, सीट आप आगे पीछे कर सकते हैं पीछे वाले पैसेंजर अपने कंफर्ट के हिसाब से। बाकी भाई अब आ चुके हैं गाड़ी की सेकंड रो के अंदर। एंड भाई सबसे ज़्यादा जो सेकंड रो के अंदर मेन फीचर है वो है इसका ऑटोमैन सीट्स, जो कि भाई गाड़ी को बहुत ज़्यादा प्रीमियम बना देती हैं। एंड भाई सेगमेंट के अंदर आपको किसी भी गाड़ी के अंदर ये वाला फीचर देखने को नहीं मिलता है। ये जो ऑटोमैन सीट्स हैं ये भाई आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। एक बार मैं आपको उतरने के बाद भी दिखा दूंगा कैसा इसका कंफर्ट आपको देखने को मिलता है। एंड भाई ये गाड़ी ना पूरी रिक्लाइन हो जाती है, पीछे वाली जो आपको सीट होती है वो पूरी रिक्लाइन करके आप इसके अंदर बहुत अच्छे से लेट सकते हैं भाई। बाकी सेंटर में आपको कप होल्डर्स भी मिल जाते हैं, इसको आप भाई बंद भी कर सकते हैं। एंड भाई जो बीच वाला बंदा है ना, किसी को पीछे जाना है थर्ड रो के अंदर, सो भाई वो साइड में से ही जा सकता है, कोई सीट आगे पीछे करने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा स्पेस है गाड़ी के अंदर। एंड भाई इसको आप ऊपर भी कर सकते हैं। बाकी भाई एसी के कंट्रोल्स आपको पीछे मिल जाते हैं, आप स्पेसिफिकली अपने कंफर्ट के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं।
आगे वाले ड्राइवर को आपको बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे आपको दो सी टाइप के पोर्ट भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, चार्जिंग के मामले में आपको उसको किसी भी रो के अंदर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। बाकी भाई बहुत मैसिव पैनोरामिक सनरूफ मिल जाती है। साइड में आपको एम्बियंट लाइट भी देखने को मिल जाती है। सो भाई गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 300 लीटर का इस गाड़ी के अंदर बूट स्पेस देखने को मिल जाता है JBL के सब वूफर के साथ। बाकी भाई नीचे आपको सारी टूल किट मिल जाती है स्पेयर व्हील के लिए। उसके अलावा भाई बूट के अंदर भी आपको लैंप देखने को मिल जाता है। सीट रिक्लाइन करने के लिए ये लीवर है भाई, इसको आप जैसे ही ऊपर करेंगे आपकी सीट ईजिली रिक्लाइन हो जाएंगी पूरी। एंड भाई उसके अलावा भाई बहुत अच्छी खासी स्पेसिंग मिल जाती है अगर आप सीटों को बिल्कुल फ्लैट कर देते हैं। उसके बाद तो भाई बहुत ज़्यादा स्पेसिंग आपको देखने को मिल जाती है बूट के अंदर। बाकी भाई इस गाड़ी के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट देखने को मिल जाता है, जिसको आप इलेक्ट्रिकली ओपन भी कर सकते हैं एंड क्लोज भी कर सकते हैं बटन प्रेस करके। सो भाई बटन प्रेस करके अगर आपको नहीं करना है सो आप मैनुअली भी कर सकते हैं। इसके अंदर आपको ग्रैब हैंडल दिया गया है। एंड भाई जो अपनी इनोवा हाईक्रॉस की डिलीवरी रहने वाली है वो स्टार्ट होगी भाई 17 जनवरी से 2023 से। उसके अलावा भाई गाड़ी की पावर्स के बारे में बात करें ना तो भाई ये जीरो टू हंड्रेड गाड़ी चली जाती है नाइन सेकंड्स के अंदर। बहुत ज़्यादा पावर है भाई गाड़ी के अंदर। बाकी भाई गाड़ी को एक बार हाथ में आन दो, पूरा टेस्ट करेंगे इसकी माइलेज वाइलेज। वीडियो पसंद है तो गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना अपने चैनल को Autocar Garage. Thank you so much for watching this video.